हेलो किसान भाइयों, कैसे हो आप? सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज मल्टी क्रॉप setting के बारे में जानकारी बताऊंगा। अभी मशीन मेरा दो मशीन है, एक मशीन ये खड़ा है, अभी तक स्टार्ट नहीं किया, एक मशीन स्टार्ट किया, देसी बाजरी में चल रहा है। देसी बाजरी के बारे में setting बताऊंगा। और जो किसान भाई देख रहे हैं आप, चाहे कौन सी भी फसल निकाल रहे हो, चाहे कोई भी समस्या हो, तो आप हम मेरे को वीडियो बना के, आपके पास मेरा नंबर है, छोटा सा व्हाट्सअप क्लिप भेजो वीडियो पे, तो उसी के बारे में आपकी जो भी समस्या है उस समस्या के बारे में मैं बताऊंगा। ऐसे ही आप कॉल कर देते हो क्या हमें वो समस्या आ रही, वो समस्या आ रही, तो उस समस्या में पता नहीं चलता क्या समस्या आ रही। अगर आप वीडियो क्लिप छोटा सा भेज देते हो उसके बारे में तो पूरी पूरी समस्या का पता चल जाता है, हाँ ये इसमें प्रॉपर क्या समस्या है और इसका समाधान क्या है। तो अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी आ रही है तो आप वीडियो क्लिप बना के भेजो मेरे को, तो मैं उसके बारे में आपको पूरी पूरी जानकारी दे देता। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। दिखा देता हूँ, ये लास्ट में खाली नहीं किया, बस इसी वजह से। सबसे पहले हम कटर की बात करेंगे। कटर हम शासन बाजरी है तो आप
4 mm का यूज़ करेंगे। अगर 4 mm में आपको पता ना चले तो मैं कटर की ताड़ी गिन के बता देता हूँ आपको कितनी ताड़ी है। तो
देखो मेरा वो उसी मशीन का कटर पड़ी है 2-3, तो मैं आप कहे तो मैं आपको गिनती करके बता देता हूँ कटर कौन सा लगाएंगे बाजरी में। ये एक ताड़ी से दूसरी ताड़ी के बीच में हम देसी बाजरे में 4 mm का यूज़ करेंगे। वो हाइब्रिड बाजरा तो भी 4 mm का यूज़ करेंगे, बस 2-3 ताड़ी का। कई बार मैं क्या mm में बता देता हूँ और mm में आपको और पता नहीं चलता कि कितने mm का है वो, तो इसी वजह से मैं इस बार मैं ताड़ी गिन के आपको पूरा पूरा बता दूँगा कितना ताड़ी का कट रहा है। तो चलो करते हैं ताड़ी की गिनती। मेरे पास ये बाजरी का कट रहा है और ये भी बाजरी का कट रहा है और एक उसके अंदर लगा हुआ है वो भी बाजरी का कट रहा है। तो मैं इसका गिनती करके आपको बता देता हूँ और बाद में और भी मैं बता दूँगा। मैं पहले इसका गिनती कर देते 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 30 32 34 36 38 40 42 46 48 50 52 54 56।
58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, ये 76 ताड़ी, ये अपना कट रहा है 76 ताड़ी का, ठीक है। और ये वाला कट रहा है, ये कटर अपना 82 ताड़ी का है, इससे हल्का सा बारीक है, समझो कि 76 और 6 ताड़ी का अंतर है इसमें और इसमें, ठीक है। और मैं देसन बाजरी में ये 80 या 82 ताड़ी का ये वाला कटर यूज़ करता हूँ। और हाइब्रिड बाजरा में ये वाला 74 77 ताड़ी के आसपास जो वो चालू कर यूज़ करता हूँ। अभी हम स्टार्टिंग कटर से करते हैं। कटर का हम बता दूँ, मैंने बता दिया आपको गिनती करके भी। और कटर हम 77 ताड़ी का होगा या उससे ज़्यादा 78 या 80 82 तक यूज़ करेंगे, ठीक है। 77 से ज़्यादा ताड़ी का, यानी एक ताड़ी से दूसरी ताड़ी के बीच में गैप अपना 4 mm का होना चाहिए। और ताड़ी में बता दो 77 78 से ज़्यादा 80 82 का होगा तो देसी बाजरा में क्या है कि देसी बाजरा दाना बारीक बारीक होगा। अब देख रहे हो ये दाना इसमें बारीक बारीक है, तो इस छोटा कटर होगा तो सारा सारा दाना निकल जाएगा और केवल बिट्टी बाहर <clears throat> नीचे आएगी जाली पे और बिट दाना अंदर नहीं आएगा, केवल बिना दाने की बिट नीचे आएगी और वो पंखे उठा लेंगे, ठीक है। और उड़ने का चांस बहुत कम रहेगा। अगर हमारा कटर छोटा अभी 70 ताड़ी का है तो उसमें बिट ज़्यादा आएगी और बाजरी उड़ने का चांस ज़्यादा है। इसी वजह से जितना हो सकता है उतना ज़्यादा ताड़ी का कटर यूज़ करेंगे। और कटर के बाद में ऊपर वाला ये जाली मैं बता देता हूँ, हल्का सा ऊपर लकड़ी भी है। ऊपर वाला जाली हम 9 नंबर का यूज़ करेंगे। 10 नंबर 11 नंबर आपके पास है, लेकिन वो वाला यूज़ नहीं करेंगे, केवल 9 नंबर यूज़ करेंगे। और बीच वाला जाली हम 5 नंबर का यूज़ करेंगे। तो इस पर ये जाली लगा हुआ है, नंबर नहीं दिख रहा है, और मेरा जाली वो दूसरा अंदर रखा हुआ है कमरे के अंदर, मैं उसका ना आपको नंबर दिखा दूंगा कहाँ पे नंबर लिखा हुआ है। और नंबर में नहीं तो माप कैसे करते आपके जाली के ऊपर नंबर नहीं दिखाई दे रहा, तो उसके हिसाब से तो मैं वो भी बता दूंगा। और छोटा वाला जाली उधर से मैं दिखा देता हूँ। और ये मेरे पास 45 ट्रैक्टर है, एक 41 है, 2 है, तो उसका बाद में बताऊंगा कि ट्रैक्टर कौन सा आपको चलाना है, क्या यूज़ करना है।
और ये छोटा वाला जाली, इस पे नंबर नहीं दिख रहा है। ये अपना रेशन बाजरी हम 4 नंबर का यूज़ करेंगे या 4.5 नंबर का यूज़ करेंगे, दोनों में कोई भी। और ज़्यादा बाजरा जैसे आ रहा है तो 5 नंबर का यूज़ कर सकते हो, लेकिन 4 नंबर 4.5 नंबर दोनों काफ़ी है, ठीक है। और मशीन को हम सिंगल चाप्ट में चलाएंगे, यानी अपना मशीन फास्ट स्पीड में चलना चाहिए। कटर वाला स्पीड है वो फास्ट होना चाहिए ताकि ट्रैक्टर पे लोड कम आए। और पंखों की साइज़ में बता दूं, ये बीच वाला पंखा है और बीच वाला पंखे की साइज़ 4 इंची है, 4 से 4.5 इंची आप कर देना। और पीछे वाला पंखे की ये साइज़ में 5 इंच की हुई है। आप <clears throat> machine start करोगे उसी हिसाब से देख लेना। एक बार आप 4.5 से 4.5 इंच के बीच में रख के स्टार्ट करना, बाद में जो आपको रिजल्ट आए कम ज़्यादा थोड़ा बहुत 19-20 करना हो तो बाद में कर सकते हो, ठीक है।